मेल्स के उपर मैंने इतने सारे वीडियोज बनाए हैं और बहुत ऐसे टॉपिक्स हैं जिनके उपर आम तोर पर लोग बात नहीं करते हैं कौन सा गिस्सा कहां पर प्रज़ेंट है और जो भी उसकी जो दिकत है और पर जो अध्य जो बहुत बारे मेरे कुमेंट बॉक्स में आप देख सकते हैं कि जब भी बात होती है मेल्स के जो प्राइविट हिससे है उसके बारे में उनको बताती हूं तो एक कोशन आता है कि आप ये गलत बोल रही है, कि मेली बात होती है होल्स की, चिदर की, एक होता है, दो होते है, तीन होते है, कितने होते हैं, तो आज हम यही क्लियर करेंगे, और बिल्कुल आपको साइंटिफिक तरीके से ही मैं समझाऊंगी, जो की एक डिराग्राम होग जो मैं आपको बताऊंगे कि कितने होल्स होते हैं, तो चलिए हम देख लेते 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 हैं, तो करते हैं इस diagram को बहुत ही असान तरीके से मैंने आपको बनाने की कोशिश की है ताकि आप समझ अच्छे से सके तो यह वाला जो पार्ट है यह आपको दिखाई दिए रहा है जो रैड कलर से मैंने बनाया है यह पूरा हिस्सा यह एक opening की थुरू खुल रहा है तो यह जो opening है इ जो की मल को बोड़ी से बाहर निकालने का काम करता है तो यह हो गया पहली opening ठीक है जिससे क्या होता है कि आपका जो मल है जो solid है वो बोड़ी से बाहर निकलता है जो waste material जब बच जाता है खाना खाने की जो पच जाने के बाद जो waste बचता है वो बोड़ी से बाहर निकलता है समझ में आया इतना आपको पता है अब देखें next इससे थोड़ा सा ही आगे की साइड में होता है ये पूरा जो पुरुशो का system है वो इसमें मैं आपको समझा दूँ तो ये जो मैंने yellow color से बनाया है पूरा तो ये होता है जहां पे पिशाब इकटा होता रहता है so you found a olur in a pushes ok यहां से एक ट्व निकलती है में में ये निपल काफी लंभी होती है जो कि मैंने yellow color से बनाई है यह बहुत लंबी होती है और यहां से लेकर यहां से लेकि यहां तक का जो part है वो आप देख सकते हैं इसके अंदर यह जो tube है मैं सिर्फ आपको एक tube दिखाने के कहसे कर रहे हूँ ठीके, यहां का जो part होता है यहां से आगे का वो ही visible होता है और इससे अंदर का कुछ भी visible नहीं है ठीक है समझ में आ रहा है इतना तो यह यूरिनरी जो आपका पिशाब है जो बोड़ी से बाहर निकलता है तो इस तरीके से बोड़ी से बाहर निकल जाता है समझ में आया, इस जूब की थूब बाहर निकल जाता है अब कोश्चन यही होता है कि जब पिशाब इस रस्ते से बाहर निकलता है तो जो आपका जो लिक्विड होता है, जो की सिमिन बोल सकते हैं वो बिल्कुल सिम्पल इस तरीके से है अब देखिए, रस्ते में मैं आपको कुछ चीज़े दिखा रहे हूँ और आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन ना हो उसके लिए मैं आपको थोड़ा सा बता दूँ कि ये दो मैंने बनाए हैं क्या जो आपकी टेस्टिकल्स होती है, जहां पर आपका स्वंक का फॉर्मेशन होता रहता है यहां से ट्यूब की हैल्प से कहां पर जाते हैं देखिए, एक ग्रीन कलर की स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रही है तो यह कुछ इस तरीके से जो आपका जो पिशाप की टूब है उसको इस तरीके से इसके चारो तरफ होती है यह समझे आप इस तरीके से इसमें से पिशाप की टूब आपकी जाती है तो यह एक gland है जिसको प्रोस्टेश gland बोलते हैं तो यह भी इसके अंदर अपना जो लिक्विड है वो डालती रहती है तो अपना जो भी पदार्थ होता है वो इसके अंदर छोड़ती रहती है और यह जो purple color के आपको दिखाई दे रही है इनका भी मैं नाम नहीं बता रही हूं तो यह सारी क्या है glands है जो कि कुछ न कुछ लिक्विड इसके अंदर डालती रहती है ताकि जो रस्ता है यह कैसा रहे जो आपके जो प्रमाने वाले हैं उनके लिए अच्छा बना रहे उनके लिए फेवरेबल हो क्योंकि जो यूरीन है अगर वो इसके अंदर ज्यादा समय तक चिपका हुआ रहता है और डिरेक्टल अगर आपके स्ममा जाते हैं तो मर जाते हैं यहां से यह जो ग्लैंट्स है क्या कर रहे हैं अपना लिक्विड इस ट्यूब के अंदर ही डाल रही हैं तो इतना तो क्लियर हुआ कि इसी ट्यूब के थ्रू ही यह बोड़ी से भाहर निकलेंगे अब इनका रस्ता कैसे सेम होगा वो भी मापको बताऊंगी यहां पर भी अपना लिक्विड दालती हैं और जब यह बनाते हैं तो उससे पहले एक चिपचपा सा पदार्थ आता है अगर हम बात करते हैं मेली यह जो चोटी-चोटी सी जो ग्लैंस होती है यह डालती है ताकि जो रस्ता है और आगे का जो प्रसेस है वो असान हो जाए तो इस तरीक है तो अब आपको यह समझना है कि यह जो रस्ता है यह दो क्यों नहीं है एक किस तरीके से है और यह काम किस तरीके से करते हैं चीके तो देखो जब यूरिन आता है तो आपको समझ में आया कि यह इजली बोड़ी से बाहर निकल जाता है लेकिन जब आपका जो सेमन है वो तो वेक लिक्विड हो भोड़ी से बहार निकल आ है Already tap तो यह वाला रस्ता उपर की सैड़ से समझेऊ जो है है चै literature चैना है यहां reports यहांसे ऊपर का कॉंट्रेक्ट हो जाता है यहां परफे तरीक से और यहां से जो लिक्विड बोड़ी बॉहर से भार आ रहा है ठीके वो यहां से होते हुए simply इसी common रस्ते से बहार निकल जाता है तो जब एक system काम कर रहा है तो उस time में दूसरा नहीं करता है तो इस तरीकी का कुछ होता है अगर आपको ऐसा लगता है कि आपका जो private हिस्सा है उसमें दिरी-दिरी तैनाव जाने लगा है या फिर कुछ time के लिए रहता है फिर आता ही नहीं है तो इस तरीकी के समश्या है आने लग गई है आपको या फिर ऐसा हो सकता है कि आपका मन ही नहीं होता है इच्छा नहीं होती है बिल्कुल धिरे-दिरे खत्म होती चली जा रही है या फिर ऐसा भी हो सकता है कि sensitivity कम होगी इसके वज़े से आपका timing बहुत ही कम हो गया है तो अगर यह सारी problems आपको है तो मैं आपको एक oil recommend करना चाहती हूँ जो कि है lift up oil, nature mania का यह बहुत ही अच्छा oil है क्योंकि सारे के सारे natural hubs से मिलके बना हुआ है इसमें जो भी ingredients हैं उनकी proper तरीके से list दी हुई है इसलिए इसके उपर आप विस्वास कर सकते हैं और देखिए यह किन-किन hubs से मिलके बना हुआ है वो भी मैं आपको बता देती हूँ तो आपको करना क्या है कि यह है इसके आपको 2 drops लेनी है देखिए कितनी अच्छी packaging है इसकी proper तरीके से ध्यान लेनी है इसमें सिर्फ आपको 2 drops ही लेनी है इस तरीके से 2 pump लेने है और इसका जो color है बिल्कुल natural है इन hubs की वज़े से इसमें कोई artificial fragments नहीं है नेच्रल जो ingredients है उनहीं की इसमें हलकी हलकी सी जो इसकी smell है खुश्बू है वो आती है आपको सिर्फ 2 fingers की help से या इस तरीके से आपको लेना है और प्रॉपर तरीके से अपने जो प्राइटिस से उसकी मसाज करनी है मसाज की टेक्निक्स बहुत तरीके की है या आप कहीं से भी अच्छे से सर्च करके कर सकते हैं नीचे से उपर की तरफ आप धिरी-दिरी अगर मसाज करते हैं और इसको आप regularly use करते हैं बेस तरीका तो है जब आप सुने के लिए जाते हैं उस टाइम में आपकी जीए उससे पहले अपने पार्ट के बहुत अच्छे से क्लीन करना भी जरूरी है या फिर आप सुबर के टाइम में हैं मतलब अगर आप दोनों टाइम करते हैं तो बहुत अच्छा है अगर आपको कोई प्रोब्लम नहीं है लेकिन आप चाहते कि बहुष्य में भी आपको इस तरह की कोई दिक्कते ना आएं तो समझ सकते हैं कि एक जो solid के लिए होता है और जो liquids हैं जितने भी तरीके के आपके body से बाहर निकल रहे हैं वो भी प्राइविट है से वो सिर्फ एक ही होता है वो यह है चीक है मैंने यहाँ पे सिर्फ ट्यू आपको बना के दिखाई है तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में आशा करती हूँ कि आज का वीडियो आपके लिए helpful रहा होगा जिन लोगों के doubt थे वो clear हुए होगी अगर फिर भी कोई doubt है तो मुझे comment box में ज़रूर बताएगा और मैं उसके उपर वीडियो ज़रूर बढ़ाँगी so goodbye अपना ख्याल रखना है खुश रहना है और दुसरों के बीच में खुश्य बाढ़ते रहना है